इंडिया ने एक दफा फिर पाकिस्तानी टीम को एक बहुत बड़ा आईना दिखाया है कि आप इस वक्त क्या हैं, आपकी टीम कहां पे स्टैंड करती है। मैं आपसे मुराद Pakistan की बात कर रहा हूं, जिसकी मैंने जर्सी पहनी हुई है, वो पाकिस्तानी टीम की, कि पाकिस्तानी टीम को दोबारा से एक आईना दिखाया गया। अभी एक महीना पहले ही, तकरीबन 33 दिन पहले हमें एक बहुत बड़ा आईना दिखाया जब हम 228 रन से हारे थे। हमने कहा 228, बस 228 से हमने हारना, नहीं नहीं नहीं, हम इससे भी बुरी तरह से हारेंगे। तो हम 117 बॉल पहले हार गए इंडिया से। हमारी टीम 155 पे 2 और 36 के ऊपर 8 हमारे आउट हो गए। हमने एक दोबारा से कोलैप्स कर लिया। मौका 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 बड़ा फेमस है ना, मौका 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 करता ही रह गया। Pakistan 7-0 को 7-1 ना कर पाया, बल्कि इंडिया ने 7-0 को 8-0 कर दिया। जी हाँ, जो इंतजार था वो रह जाएगा, इंतजार रह गया है। अगले 4 साल पे कहानी चलेगी कि Pakistan कब इंडिया को हराएगी। 8-0 जो हो गया उसको 8-1 कब करेगी। अब ये चलता ही रहेगा जब तक इंडिया के पास कोहली, बेशक पहले कोहली भी नहीं था फिर भी जीत रहे थे वो। ये एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट बन गया हुआ है। मैं सुबह से एक ही चीज कह रहा हूं, Pakistan की टीम का जब तक डर खत्म नहीं होगा तब तक Pakistan की टीम इंडिया के अगेंस्ट नहीं जीत सकती। मैच की बात करते हैं, यकीन करें अगर Pakistan इस पिच के ऊपर 310 320 कर लेता, बेशक इंडिया जितना मर्जी स्टार्ट लेता, लेकिन अगर आप गुड ऑब्जर्वर हैं Cricket के तो आपको भी पता था कि 25 24 25 ओवर के बाद से जो बॉल था ना वो थोड़ा मुश्किल हो रहा था बल्लेबाजों के लिए खेलना। जितना बॉल पुराना हो रहा था उतना मुश्किल हो रहा था खेलना। सेम चीज Pakistan के साथ हुई। बाबर रिजवान ने स्पेल निकाला, उसके बाद बाबर तो खैर अपनी गलती से आउट होके गया ना, हम क्या बोले उसको। कुलदीप यादव की आप क्लास देखें, मैं उसका इंटरव्यू सुन रहा हूं, वो कहता कि मैंने सऊद शकील की काफी सारी हाईलाइट्स देखी थी कि सऊद शकील कहां पे जाके बॉल को खेल रहा था, तो मैंने उसके खिलाफ पूरा वर्क किया था, तभी मैंने उसको ऐसे आउट किया। और ये बड़ी खास बात की है, ये होते प्लेयर की निशानी। बात मैं कर रहा था कि अगर आप पूरे मैच को देखें तो इसके अंदर जहां जैसे तो बॉल पुराना होता मुश्किल हो रही थी खेलने में, इवन कि इंडिया को भी एट the end जब इंडिया ने फिनिश किया मैच तो इंडिया को भी, इंडिया ने भी ज्यादा ओवर ले लिए, लेकिन Pakistan ने इंतहाई पुअर बल्लेबाजी की। इंडिया ने Pakistan को 7 विकेटों के साथ 117 रन की बॉल, 117 बॉल्स पड़ी हुई थी। इंडिया को बुरी तरह से, Pakistan को बुरी तरह से इंडिया ने हरा दिया। अभी भी मेरा दिल कह रहा है कि Pakistan जीता होगा, दिल है ना इनसे लगा हुआ है, लेकिन रियलिटी ये है कि इंडिया ने हमें बुरी तरह से हराया। नवरात्रि इंडिया के अंदर शुरू हो चुकी हुई है, वहां पे जश्न मनाया जा रहा है, यहाँ पे शोक चल रहा है। बड़े सारे सवाल उठेंगे, सवाल तो उठेंगे जब आप ऐसी पुअर परफॉर्मेंस दिखाओगे तो सवाल तो उठेंगे। कौन उठाएगा सवाल? सब उठाएंगे, मैं भी सवाल उठाऊंगा। कब तक, कब तक हम इंडिया से ऐसे ही हारते रहेंगे? हम जब दूसरों से हारते हैं हमें इतना फर्क नहीं पड़ता, जब Pakistan इंडिया से हारता है ना पूरा Pakistan हिल के रह जाता है।
मैच से पहले बड़े बोल बोलना, पांच विकेट्स लेंगे, हम ये करेंगे हम वो करेंगे, जब मैच खत्म हो तो जर्सी साइन करवाना, हमें आपकी जर्सी चाहिए, ये तो हाल है। Babar azam जब Pakistan की टीम के लिए खेल रहा था, जब जिस पोजीशन में Pakistan का उसने बड़ा इंपॉर्टेंट इंडिया का स्पेल निकाल लिया था, एक मुश्किल स्पेल निकालने के बाद एक फजूल बॉल के वो Babar azam फजूल शॉट खेलते हुए अगेन आउट हो गया। क्यों मैं Babar azam को क्रिटिसाइज कर रहा हूं? मैं बाबर को बड़ा पसंद करता हूं, मैं बाबर को ऑलवेज रेट करता हूं, लेकिन जिस लेवल का मैं Babar azam को प्लेयर समझता हूं, Babar azam उस लेवल की आईसीसी टूर्नामेंट में Cricket नहीं खेल रहा। आज Babar azam को 120-130 रन करने से सीधा पिच था, मुश्किल फेस खेल लिया था, चांस आपको मिल रहे थे, लक आपके साथ था, फिर अगेन एक गलत शॉट खेल दी, कुलदीप को खेल लिया, उसको टाल लिया, लेकिन सिराज के हाथों फजूल बॉल के ऊपर आउट हो गए। मुझे गुस्सा इस चीज का चढ़ रहा है। Babar azam को पता है Pakistan की टीम क्या है, जैसी वो आउट होगा इस टीम का क्या हाल होगा, तो Babar azam क्यों ऐसी गलत शॉट खेल के गया? बाबर की गलती ये है कि बाबर ने इस टीम पे भरोसा किया, ये टीम किसी काम की नहीं है। शादाब खान, नवाज, कितना अरसा हो गया इनको इंडिया के अगेंस्ट मैच खेलते हुए, क्या इन्होंने परफॉर्मेंस दिखाई है? लेकिन रोहित फिर रोहित है, बुमराह फिर बुमराह है, कुलदीप फिर कुलदीप है। जो Rohit sharma ने बल्लेबाजी कर दी है, खीर लाजवाब, मतलब कि क्या खूब लड़का खेलता है। लड़का तो खैर नहीं है, लेकिन जो भी है, मुझे लग रहा है, मुझे नजर आ रहा है कि Rohit sharma इंडिया को ओडीआई वर्ल्ड कप तीसरी दफा जितवाने जा रहा है। Rohit sharma इंडिया को वर्ल्ड कप जितवाने जा रहा है। जिस तरह की वो कैप्टनसी कर रहा है, फ्रंट से लीड कर रहा है, फ्रंट से। कोई ऐसा प्लेयर नहीं है इस वक्त टूर्नामेंट के अंदर जो फ्रंट से लीड कर रहा हो। वाहिद कैप्टन है इस वक्त Rohit sharma जो फ्रंट से लीड कर रहा है, आता है, अटैक करता है। सेंचुरी मारी पहले, आज एक और छियासी मारा। चाहता तो आज भी सेंचुरी कर लेता, लेकिन अपनी टीम के रन रेट के लिए तेज खेल रहा था और आउट हो गया। ये होती है बात, इसको कहते हैं player. Rohit sharma super super performance, यही परफॉर्मेंस चाहिए होती है। लेकिन दुख इस चीज का कि ये परफॉर्मेंस हम Babar azam से भी मांग रहे होते हैं। Babar azam अगर यही परफॉर्मेंस दिखाते हैं ना, तो Pakistan टीम कहां से कहां पहुंच जाए। Pakistan का टॉप फोर तक जाना कोई आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है। लेकिन सवाल तो बहुत है इस मैच के अंदर। बुरी तरह से हमेशा इंडिया हमेशा एक्सपोज करता है और हम क्या कर रहे हैं ये आपके सामने है। आप देखिए आगे जाके क्या बनेगा। आज जो Pakistan हारा है, एक बहुत बुरी हार थी। Pakistan का टूर्नामेंट बहुत बुरा हो जाएगा आगे जाके, क्योंकि जब जब हम इंडिया से एक तो हारते हैं, ऊपर से ऐसा हारते हैं कि दोबारा खड़े नहीं हो पाते। आज अगेन हम माइनस पे चले गए हुए हैं, माइनस जीरो पॉइंट वन जीरो पे। अब यहां से उठना कोई आसान नहीं होगा। अब देखना यह है कि यहां से Pakistan की टीम कैसे उठती है। अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया आपने खेलना है, उसके बाद आपने बड़ी टीमों से खेलना है, अफगानिस्तान से आपने खेलना है, लग पता जाएगा आपको। इंडिया के लिए तो राह बहुत आसान हो गई है।
इंडिया ने इस वर्ल्ड कप में लगातार तीनों मैचेस में चेस किया है। आज अगर इंडिया पहले बल्लेबाजी करता तो क्या पता इंडिया भी स्ट्रगल करता, लेकिन वो अपने फेवर जोन पे गए। वो फेवर जोन क्या था, आपने क्या किया? आज जहां पे इंडिया सोच रहा था कम से कम आज Pakistan 310 तो कम से कम बनाएगा ही, जितना Pakistan अच्छी बल्लेबाजी कर रहा था, वहां पे आप 191 पे एकदम आउट हो गए। तो उनके लिए तो सब कुछ रिलैक्स ही चीज, चीज थी, किया तो आपने पूरा है। क्या मैं बोलूं, इंतहाई पुअर परफॉर्मेंस थी आज की Pakistan की। इसके जिम्मेदार कोई एक खिलाड़ी नहीं, 11 के 11 खिलाड़ी जिम्मेदार हैं। इवन के मैनेजमेंट, इवन के डायरेक्टर जो आके बयान दे रहे हैं कि क्राउड ऐसा सपोर्टिव नहीं था, ये नहीं था। टीम परफॉर्मेंस से अपना करवाती, मनवाते, प्लेयर्स मनवाते, क्राउड को दिखाते कि ये, ये वो मानते, क्राउड भी मानता कि नहीं इन्होंने अच्छी Cricket खेली है। खैर जो होना था वो तो हो गया। Congratulation to India, Rohit sharma अच्छी Cricket खेली, जीते। बड़े अरसे बाद ऐसा देखने को मिला कि विराट कोहली ने फिनिश नहीं किया, किसी और प्लेयर ने फिनिश किया। तो मुबारकबाद हो Rohit sharma को।